मन्जोद काल्रा का परिवार जो है समाय साथ मौझूद है और एक करारी शिकस दी है पाकिस्तान को इंडिया ने अंडर 19 वोल्ल कप में और परिवार में खुशी का माहौल है सबसे पहले मन्जोद की माता जी से बात करते हैं मैं क्या जो अब तक प्रदर्शन रहा है पूरे इस टूर्णमेंट में मन्जोद का उसको लेकर क्या कहना मुझे बहुत अच्छा लग रहा है पूरे टूर्णमेंट में उसने अच्छा प्रदर्शन किया अपना और यह ऐसे ही करता रहेगा इसके एक सेंश्री बननी चाहिए थी बस वह हमने मिस किया इसको करने के लिए मां का जो बेटे के लिए मां का जो प्यार होता है और जो सफलता में हाथ होता है पूजा पार जोज़ जला के आप सुबे से बैटे हो यह एक प्रागना गीती भगवान था कि मंझोद तो अच्छा करे गरे पूरी टीम भी अच्छा करे यह स्पोर्ट अगर टीम की अच्छी तो तभी अच्छा खेलेंगे ये लोग मैंने तो सब टीम के लिए अच्छा मन गया है आप ने कभी सोचा था कि मन्जोट कर्केटर बनेगा और इतना नाम कमाएगा नहीं इतना निसोचा था आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि उसने इतना मतलब प्रदर है वो इस समय है अपने भाई के प्रदर के लगी अच्छा पर गौम कर रहा है और होफुली उसे उमीद है कि फाइनल में भी ऐसा ही अच्छा परफॉर्म करें और मेरे को देख देखे मतलब खेलना सीखा उसमें आज अब तक कर जैसा प्रदर्शन है कोई कमी आप उनको बताना चाहेंगे जिस पर उन्हें सुधार करना बस वो थोड़ा ना मतलब लाप्स ऑफ कॉंसेंट्रेशन होती है और वो आउट हो जाती है उन्हें बहुत करना है या उस पर थोड़ा उसको बहुत करना है पाकिस्तान के खिलाफ जो जीत होती है वो हमेशा ज्यादा मैंने लगत पाकिस्तान और इंडिया का तो बहुत जो रहता है कॉंपिटिशन बहुत हाड रहता है और पाकिस्तान बहुत जैसे कहते हैं अनप्रेडिक्टेबल टीम होती है बट इस कॉंपिटिशन में वो ऐसे अनप्रेडिक्टेबल टीम नहीं देखी इंडिया की बॉलिंग अटैक बहुत अच्छा था और वो जीत गए ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे